हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा exercise 13.5 का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करेंगे। A cistern internally measuring 150 into one twenty into one ten centimetre has 129600 centimetre cube of water in it. उसने क्या कहा है कि एक क्यूबॉइड है हमारा, क्योंकि लेंथ ब्रेड्थ हाइट गिवन है तो क्यूबॉइड हो गया हमारा। उसके अंदर क्या है बेटा, 129600 centimetre cube water already filled है। मान लिया ये हमारा क्यूबॉइड है, इसके अंदर हमारा ये वॉल्यूम है, जो वाटर का वॉल्यूम गिवन है वो क्या है, 129600 सेंटीमीटर क्यूब। इतना पानी उसमें ऑलरेडी भरा हुआ है। नेक्स्ट क्या कहा है उसने, porous bricks are placed in the water until the cistern is full to the brim. उसने कहा है कि इसके अंदर ईंटें डालनी है बेटा, पोरस ब्रिक्स। पोरस ब्रिक्स का मतलब क्या है, जिन ईंटों के अंदर छिद्र बने हुए होते हैं, होल बने हुए होते हैं, वो ईंटें इसके अंदर क्या करनी है हमने, डालनी है। अब इसके अंदर ईंटें डालेंगे तो पानी क्या होगा हमारा, ऊपर तक आएगा। ऊपर तक कहाँ तक आना चाहिए, इसके ब्रीम तक। ब्रीम मतलब ऊपरी सरफेस तक आना चाहिए, बाहर नहीं निकलना चाहिए। अब छोटी क्लासेस में हमने स्टोरी पढ़ी थी थ्रस्टी क्रो की, उसमें क्या करता है क्रो कंकर्स उठा के क्या करता है, मटके के अंदर डालता है, और उन कंकर डालने के कारण क्या होता है, पानी ऊपर आ जाता है। ऐसे ही हमने करना है, इसके अंदर ब्रिक्स डालेंगे, ईंटें डालेंगे। ईंटें डालने के कारण क्या होगा, हमारा जो पानी होगा वो इसके ब्रीम तक मतलब टॉप सरफेस तक आ जाएगा। नेक्स्ट उसने क्या कहा है, each brick absorb one seventeenth of its own volume of water. Next उसने क्या कहा है बेटा, देखेंगे हम जब अपना घर वगैरह बनाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, जो नई ईंटें होती हैं हमारी ब्रिक्स होती हैं, उन पे अगर पानी डालते हैं तो वो क्या कर लेती है, वाटर को एब्जॉर्ब कर लेती है। सिमिलरली यहाँ पे क्या कहा है उसने कि अगर मान लिया हमने एक ईंट इसके अंदर डाल ली तो वो ईंट अपने वॉल्यूम का वन सेवेंटीथ क्या कर लेती है, एब्जॉर्ब कर लेती है। ठीक है, मतलब क्या है यहाँ पे ध्यान से समझेंगे। अगर मान लिया हमारे पास एक ईंट है, ये है हमारे पास ब्रिक्स है, इसका वॉल्यूम है 20 सेंटीमीटर, क्या है, 20 सेंटीमीटर क्यूब। अगर इस ईंट को मैंने इसके अंदर डाला तो ये क्या करेगा, इस 20 का सेवनटीन्थ मतलब 20 बाय सेवनटीन्थ इतने सेंटीमीटर क्यूब क्या कर लेगी, ये पानी को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेती है। ये चीज ध्यान देनी है बस आपने। How many bricks can be put in without overflowing the water, हमें ये बताना है कि हमें कितनी ईंट इसके अंदर डालनी पड़ेगी कि हमारा पानी जो है वो ओवरफ्लो ना करे, इससे सिस्टम से बाहर ना निकले। और ब्रिक्स की डायमेंशन गिवन है हमें क्या है, 22.5 into seven point five into six point five centimetre. ठीक है, I hope ये चीज़ आपको क्लियर होगी। अब बेटा यहाँ पे फाइंड आउट करते हैं, देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पे फोकस करेंगे। सबसे पहले फाइंड आउट करेंगे कि बेटा इस सिस्टर्न के अंदर पानी कितना आ सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, पहले टोटल वॉल्यूम ऑफ सिस्टर्न निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे हम, टोटल वॉल्यूम ऑफ cistern कैसे निकलेगा, लेंथ ब्रेड्थ हाइट गिवन है तो किसके इक्वल हो जाएगा, एल बी एच के। अब लेंथ कितनी गिवन है हमें 150 इंटू ब्रेड्थ कितनी गिवन है 120 इंटू हाइट जो गिवन है वो क्या है वन जी वन वन जीरो। अब इनकी मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास nineteen eight double zero double zero centimetre cube. ये वॉल्यूम आ गया हमारे पास कि टोटल जो हमारा सिस्टर्न है इसके अंदर इतना पानी आ सकता है, इतने क्यूब, इतने सेंटीमीटर क्यूब पानी इसके अंदर आ सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा, हमारे पास जो गिवन है ब्रिक्स गिवन है, ब्रिक्स की डायमेंशन, तो वॉल्यूम ऑफ वन ब्रिक निकालते हैं, क्या होगा वॉल्यूम ऑफ वन ब्रिक किसके इक्वल होगा, लेंथ कितनी है 22.5, ब्रेड्थ कितनी है 7.5 इंटू हाइट कितनी है 6.5, मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू आ जाएगी 1096.875 सेंटीमीटर क्यूब। ये वैल्यू आ गई हमारी एक ब्रिक्स का वॉल्यूम, ठीक है। अब अगर हमने क्या करना है, इसके अंदर मल्टीपल ब्रिक्स डालनी है, तो अगर N bricks, N number of bricks डाल ली हमने, तो एन ब्रिक्स का वॉल्यूम क्या हो जाएगा हमारे पास, वॉल्यूम ऑफ एन ब्रिक्स, एक ब्रिक का वॉल्यूम ये है, अगर 10 ब्रिक्स डालनी हो तो इसको मल्टीप्लाई 10 करते हैं, और एन नंबर ऑफ ब्रिक्स डालनी है तो इसको क्या करेंगे एन से मल्टीप्लाई, मतलब एन इंटू 1096.875 सेंटीमीटर क्यूब। ये हो जाएगा हमारा सभी ईंटों का वॉल्यूम। नेक्स्ट बात करते हैं बेटा volume of water already present, इसके अंदर पानी कितना प्रेजेंट है पहले ही, तो वो क्या होगा volume of water present in cistern, वो कितना पानी प्रेजेंट है 129600 सेंटीमीटर क्यूब, ये पानी इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, ऑलरेडी प्रेजेंट है। अब बेटा हमारे पास सभी वैल्यूज आ गई, अब देखेंगे ध्यान से समझना, जो मैं कंडीशन यहाँ पे लिखता हूँ वो किसके इक्वल होगा, देखेंगे यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। बस ये जो मैं कंडीशन लिख रहा हूँ ये अगर आपको अच्छे से समझ में आ गई तो क्वेश्चन बिल्कुल जीरो लगेगा आपको, बिल्कुल ईजी लगेगा। अदरवाइज ये अगर समझ में नहीं आया तो आपको डिफिकल्टी फील होगी। ध्यान से देखना एक बार। सबसे पहले total volume of cistern, total volume of cistern किसके इक्वल होगा, ध्यान से देखेंगे, जो भी इसमें पहले पानी प्रेजेंट है वो, तो वो क्या लिखेंगे हम, वॉल्यूम ऑफ वाटर प्रेजेंट, इसके अंदर जितना भी वॉल्यूम ऑलरेडी प्रेजेंट है वो, प्लस में क्या करेंगे, अब हमने एन नंबर ऑफ ब्रिक्स इसके अंदर डाली है, उनका वॉल्यूम भी क्या होगा बेटा इसके अंदर ऐड हो जाएगा, तो volume of N bricks add हो गया। अब बेटा माइनस क्या करेंगे, ये चीज ध्यान देना है। अब कुछ पानी जो है वो क्या कर लिया, ब्रिक्स ने एब्जॉर्ब कर लिया। क्या कर लिया, ईंट ने एब्जॉर्ब कर लिया। वो कितना किया है, वॉल्यूम ऑफ ब्रिक्स का वन सेवनटीन्थ, ये बोला है उसने। अब जो ईंट के अंदर पानी चला जाएगा वो तो यहाँ पे हम ऑलरेडी ऐड कर चुके ना, तो जो पानी उसने एब्जॉर्ब किया है उसको क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट। अब जैसे मान लिया एक गिलास के अंदर पानी है बेटा, मान लिया हाफ गिलास है, उसके अंदर कोई चीज़ डाल दी मैंने, जैसे कोई भी एक बोल जो होती है जिसको हम स्याही चूस वगैरह बोलते हैं, फोम होती है, अगर वो फोम मैं उसके अंदर डाल दूँ और वो सारे पानी को एब्जॉर्ब कर ले तो वॉल्यूम कितना हुआ उस गिलास के अंदर, जितना भी हमारा वो स्याही चूस है या फिर जो भी हमने फोम डाली है उसके वॉल्यूम के इक्वली तो होगा, पानी तो उसमें रहा नहीं। तो जो पानी एब्जॉर्ब कर लिया उसको क्या कर लेंगे हम, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो सब्ट्रैक्ट क्या होगा हमारा, one by seventeenth of volume of N bricks. ये चीज़ समझ में आई है आपको, क्लियर है? अगर नहीं आई है तो एक बार दोबारा फिर बता देता हूं मैं। जो हमारा टोटल वॉल्यूम होगा इस सिस्टर्न का वो किसके इक्वल होगा बेटा, जो हमारा पानी प्रेजेंट है ऑलरेडी वो, प्लस में जितनी हमने इसमें ईंटें डाल ली हैं उनके कारण ही तो ये पानी ऊपर लेवल तक आएगा, उन volume of N bricks minus क्या कर देंगे, जितना पानी उन ईंटों ने एब्जॉर्ब किया है वो तो ईंटों का हमने काउंट कर लिया, पानी एब्जॉर्ब को थोड़ी ना देखना है हमने, तो पानी एब्जॉर्ब के वॉल्यूम को क्या कर लेंगे हम, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। I hope ये चीज़ आपको अब अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब देखते हैं यहाँ पे वैल्यू पुट करते हैं बेटा, ध्यान से देखो। टोटल वॉल्यूम ऑफ सिस्टर्न कितना था हमने अभी फाइंड आउट किया था, ये वैल्यू थी nineteen eight four times zero is equal to volume present कितना है twelve ninety six double zero plus volume of N bricks कितना है N into one zero nine six point eight seven five minus क्या करना है वन बाई सेवनटीन ऑफ ये N into one zero nine six point eight seven five. ये वैल्यू इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, एन की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। इसको सिंप्लीफाई करते हैं बेटा, यहाँ पे इसको क्या करेंगे हम लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे तो क्या आ जाएगा nineteen eight four times zero minus में twelve ninety six double zero is equal to, इसको सिंप्लीफाई करते हैं यहाँ पे क्या हो जाएगा one zero nine six point eight seven five N minus, इसको सेवनटीन से डिवाइड करते हैं तो बेटा की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास sixty four point five two two N. यहाँ पे इसमें से ये सब्ट्रैक्ट किया तो हमारे पास वैल्यू आ गई eighteen fifty four double zero is equal to, इन दोनों को अगर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो वैल्यू आ जाएगी one zero three two point three five three एन। एन की वैल्यू निकालनी है तो इसको क्या करेंगे आप, मल्टीप्लाई में तो इधर डिवाइड में आ जाएगा। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आ जाएगी, 1850400 divided by one zero three thirty two point three five three is equal to किसके, एन के। अब इसको डिवाइड करते हैं तो एन की वैल्यू जो आएगी बेटा वो क्या आ जाएगी हमारे पास, एन इक्वल टू आ जाएगा 1792.41। एन की वैल्यू क्या आ गई, 1792.41। इसको राउंड ऑफ करके लेते हैं तो हमारे पास एन की वैल्यू आ जाएगी इंटीजर वैल्यू 1792 ब्रिक्स। कि इतनी ब्रिक्स अगर हम इसके अंदर डालेंगे तो हमारा जो सिस्टर्न का वाटर है वो बिल्कुल क्या आ जाएगा, ऊपर ब्रीम तक आ जाएगा, मतलब टॉप लेवल तक आ जाएगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे इसमें कोई डाउट आता है तो बेटा मुझे कमेंट करें, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you students for watching this video. Thank you.